दोस्तों Arush Fundamentals में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग सिक्योर three phase meter का auto mode reading देखेंगे, अर्थात हम पुश बटन यूज नहीं करेंगे, अपने आप जो रीडिंग दिखाता है वो देखेंगे। सबसे पहले देखिए ये मीटर नंबर दिया B H R three four six double two, manufacture meter number होता है, अर्थात जो कंपनी अपना बना के एक मीटर नंबर देता है। और इसके बाद देखिए अब डेट टाइम दिखाएगा। ये देखिए बाईस तारीख का ये रीडिंग है और उस दिन टी एच आर अर्थात थर्सडे था। और देखिए मैं रीडिंग का कुछ सिक्योर कोड बता देता हूँ, एक्सपर्ट कैसे रीडिंग देखता है। आप नीचे देखिए क्या लिखा है, one point zero point zero. ये एक्सपर्ट लोग देखता है। अगर किसी भी स्टैंडर्ड मीटर में वन पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो है, अर्थात वो रियल टाइम डेट और टाइम दिखाएगा। देखिए अभी ये टाइम दिखाने लगा है। तो आप बहुत सारी चीज़ को आप यही कोड से देख सकते हैं। और इस कोड में क्या है, इस कोड में कुछ और बिल वगैरह सब लिखा रहता है। जैसे देखिए वन पॉइंट एट पॉइंट जीरो ये एनर्जी का कोड है, के डब्ल्यू का कोड है, उसमें जीरो वन बिल लिखा, अर्थात ये एक तारीख के जीरो जीरो आवर का रीडिंग है, अर्थात एक तारीख के जीरो जीरो आवर का अठारह हज़ार दो सौ तिरपन के डब्ल्यू एच रीडिंग था। के डब्ल्यू एच रीडिंग में बहुत सारे उपभोग का भी बनता है। फिर देखिए ये नाइन पॉइंट एट पॉइंट जीरो है, यानी ये एपरेंट एनर्जी का रीडिंग है। एपरेंट एनर्जी अर्थात के वी ए एच रीडिंग जो होता है, ये भी जीरो वन बिल है, अर्थात एक तारीख के जीरो जीरो आवर का है। अगर जीरो टू बिल रहता तो पिछले महीने के एक तारीख का, जीरो थ्री रहता तो उससे पिछले महीने में। अब देखिए one point six point zero point zero one bill है, अर्थात ये पिछले महीने का ये मैक्सिमम डिमांड है, मैक्सिमम लोड है पंद्रह पॉइंट चार चार किलो वाट। जीरो वन बिल नहीं रहता तो करंट बंद का हो जाता, जीरो टू बिल अगर रहता तो उससे पिछले महीने का हो जाता। इसी तरह आप पीछे जाएंगे। फिर के वी एच में जो मैक्सिमम डिमांड है, मैक्सिमम लोड जो पिछला महीना लगा था वो सिक्स पॉइंट जीरो जीरो है, ये के डब्ल्यू से कम है, अर्थात ये मीटर ये गलत रिकॉर्ड किया है, मीटर में ही कुछ यहाँ खराबी है, क्योंकि के वी ए हमेशा के डब्ल्यू से ज़्यादा होगा। क्यों होगा आप खुद जान लीजिए। ये देखिए पावर फैक्टर है, जीरो वन बिल है, अर्थात पिछले महीने का ये पावर फैक्टर है। और एवरेज पावर फैक्टर होता है, बिजली बिल के पावर फैक्टर के बारे में मैंने तो video दिया ही था, आप डिटेल जानने के लिए देख लीजिए कैसे निकालेंगे। उसके बाद देखिए जीरो वन बिल है, तो जीरो वन बिल है अर्थात एक तारीख जीरो जीरो आवर का रीडिंग है। कौन सा रीडिंग है, सी पी ओ एन यानी क्यूमुलेटिव पावर ऑन। मीटर में कितना घंटा पावर ऑन रहा है जब से ये मीटर में आप लाइन दिए हैं, तो सैंतालीस सौ नवासी घंटा पावर ऑन रहा है। अब देखिए टी एम सी है, ट्रिपिंग मल्टीपल काउंट, मीटर जो बार बार ट्रिपिंग होता है उसको भी रिकॉर्ड करता है। यहाँ टी एम सी जीरो क्यों है ये मुझे भी अभी समझ में नहीं आ रही है। तो कोई भी आप सीक्रेट कोड जो देख रहे हैं तो बाईं तरफ देखिए कोड और उसके बाद दाईं तरफ उसका कुछ लिखा रहता है। देखिए वन पॉइंट एट पॉइंट जीरो है, राइट में कुछ भी बिल वगैरह सब नहीं लिखा है, यानी ये करंट रीडिंग है, वर्तमान में जो के डब्ल्यू एच रीडिंग है वो ये दिखा रहा है। इसी पे बहुत सारे उपभोक्ताओं का बिल बनता है जब हम लोग स्पॉट बिलिंग करते हैं के डब्ल्यू एच रीडिंग पे, और बहुत सारे उपभोक्ता का के वी ए एच रीडिंग पे बनता है। ये भी देखिए वर्तमान रीडिंग है, क्यों है तो सीक्रेट कोड देखिए नाइन पॉइंट एट पॉइंट जीरो है, अर्थात ये वर्तमान बिल है।
वर्तमान रीडिंग है। पॉइंट ज़ीरो वन बिल रहता तो एक तारीख का होता, पॉइंट ज़ीरो टू बिल रहता तो उससे पिछला महीने का होता। अब देखिए मैंने पावर का भी बताया था, वन पॉइंट सेवन पॉइंट ज़ीरो है, यानी वर्तमान लोड जो है इनका के डब्ल्यू में पी डब्ल्यू आर मतलब पावर वो है चार पॉइंट, ये ये फ्लक्चुएट हो रहा है क्योंकि यहाँ जो मशीन लगा हुआ है वो छोटा जो ग्लास होता है, कप होता है चाय पीने वाला, वो बन रहा है, थोड़ा फ्लक्चुएटिंग होता है उस मशीन का, इसीलिए इसका भी लोड ये फ्लक्चुएटिंग दिखा रहा है। 9.7.0 है, अर्थात ये वर्तमान में के वी ए का जो रीडिंग है। बहुत ही आसान ये सीक्रेट कोड आप सिर्फ याद रखिए, उसके आगे अगर जीरो वन बिल रहेगा तो उसी अनुसार रहेगा। आप देखिए रिसेट काउंट, मीटर हर तारीख, हर महीने के एक तारीख के जीरो जीरो our में अपने आप को रीसेट करता है, तो अभी तक ये नौ बार रीसेट कर चुका है। आप ये भी कह सकते हैं नौ महीना पहले ये मीटर लगा है, क्योंकि हर महीना ये रीसेट करता है, तो इससे भी आप समझ सकते हैं। अब देखिए इसमें वगैरह सब नहीं लिखा है, अर्थात ये वर्तमान रीडिंग है। क्या रीडिंग है? तो सी पी यू एन यानी क्यूमुलेटिव पावर ऑन। इस मीटर में अभी तक वर्तमान में जब ये रिकॉर्डिंग हो रहा है तो तब तक में तिरपन सौ आवर पावर ऑन रहा है जब से इस मीटर में आप लगाए हैं। और कितना घंटा ऑफ रहा है क्यूमुलेटिव पावर ऑफ, तो वो है पाँच सौ उनचालीस आवर। इसमें भी देखिए नीचे में जो सीक्रेट कोड है, रीडिंग कोड है, उसमें बिल वगैरह नहीं लिखा है, अर्थात ये वर्तमान का है। बिल वगैरह लिखा रहता तो एक तारीख के जीरो जीरो आवर का होता या उससे पिछले महीने का होता, जिस, जिस जो लिखा रहता उसके अनुसार। फिर ये सर्किट का जो करंट स्टेटस है वो गुड है, अर्थात सर्किट में वर्तमान में कोई खराबी नहीं है। इस मीटर का जो इंटरनल सर्किट है उसके बारे में ये बता रहा है। और इंटरनल सर्किट जब ख़राब होता है तो मीटर अपने आप को डायग्नोसिस करता है, तो वो डायग्नोस कितनी बार किया है, तो मीटर अभी तक में जीरो बार किया है। डायग्नोसिस भी पता चलता है जो मीटर में क्या कुछ खराबी आई है या नहीं आई है। तो यहाँ जीरो जीरो है, अर्थात मीटर अपने आप में समझ रहा है इसमें कोई खराबी नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए।